उत्तराखन मुक्त विश्य विद्याले के सबी शिक्षार्थियों को मैंने नमिसकार, मैं हूँ डॉक्टर पूजा भट विश्य विद्याले के ग्रह विग्यान विभाग से साथियो, आज हम बात करने जा रहे हैं खादी के विशय में खादी, जिसे आप भारत का राश्ट्री कपड़ा कह सकते हैं अब हुम बात करते हैं कि खादी क्या है खादी एक ऐसा शब्द है जिसका अस्तमाल ऐसे कपड़े के लिए किया जाता है जिसे हाथ से काता और बुना जाता है यानि इसमें जो वीविंग और स्पिनिंग दोनों जो चीज़े होती हैं वो हाथ से ही की जाती है इसमें किसी प्रकार के मशीनों का इस्तमाल रहीं किया जाता है और खादी को बनाने के लिए जो raw material use में लाया जाता है वो होता है कपास यानि cotton लेकिन खादी रेशम और उन से भी बनाई जाती है खादी हमारे देश में आत्म निर्भरता और स्वतनता का प्रतीक है और खादी की सबसे अच्छी बात ये है कि ये जैविक होता है और इससे किसी प्रकार का कोई प्रदूशन नहीं होता है साथियों अब हम जानते हैं कि आजादी से पहले खादी की क्या इस्तिती थी महात्मा गांधी जी ने आजादी से पहले बिटिश कपड़ों के बहिशकार के आंदोलन के रूप में 1920 में खादी संस्कृति को एक राजनितिक हतियार के रूप में पेश किया गांधी जी के ही नेतर्त्व में खादी निर्माण ने एक गदी पकड़ी गांधी जी ने नारा दिया कि स्वदेशी अपनाओ और विदेशी का बहिशकार करो उस समय पे सभी लोगों ने खादी को ही अपनाया और खास करके जो स्वतिमता सेनानी थे उन लोगों के लिए खादी एक अहम हिस्सा बन गया था उसके बाद 1925 में असयोग आंदोलन के बाद All India Spinners Association के स्थापना हुई उसके बाद खादी के निर्माण ने और तेजी से रफतार पकड़ ली गांधी जी ने खादी की अवधारना को लेकर जो बेरोजगार ग्रामीर थे उनको भी रोजगार प्रदान किया स्थंता के बाद भी आंदोलन जारी रहा और अखिल भारतिय खादी और ग्रामुद्योग बोट बनाये गया जो बाद में खादी ग्रामुद्योग के नाम से परडित हुआ अब हम बात करते हैं कि खादी में परिवर्तन किस प्रकार से आया देखे हम जानते हैं कि खादी एक ट्रडिश्टर फैब्रिक है यानि यहाँ पूरता पारबपरिक है लेकिन किसी भी चीज को प्रासंगिक बने रहने के लिए अपने आप में चेंजिस करना बहुत जरूरी होता है खादी ने धीरे धीरे अपने में बहुत सारे मोडिफिकेशन अडेप्ट किये हैं इसके लिए 1989 में KVIC द्वारा मुंबई में पहला खादी बेजड फैशन शो आयोजित किया गया इसके बाद 1990 में मशूर डिजाइनर रितु बेरी ने दिल्ली के क्राफ्ट म्यूजियम में प्रतिष्ट ट्री ओफ लाइफ शो में अपने खादी कलेक्शन को पेश किया इन चीजों से खादी को फैशन इंडरस्ट्री में नहीं पैचान मिली आज की समय में हम देखें तो जो खादी है ये भारत के एक बहु संख्यक और यूवर के लिए एक स्टाइल स्टेट्मेंट बन चुका है तो ये तो में रीजन थे कि किस प्रकार खादी में चेंजेस आए उसके अलावा धीरे धीरे करके तक्नीकों में चेंजेस आता गया उकरणों का नुसंधान हुआ इसके विज़े से भी खादी में बहुत सारी चेंजेस आए इसके अलावा नई नई खादी संस्ताओं की स्थापना हुई कारीकरों को समय समय प्रिश्चर दिया गया ताकि वे खादी के डिजाइनिंग और उसके डवलपमेंट में और जादा अपना योगदान दे सकें इसके अलावा भी उच्चत पादन शमता वाले चर्खा और विबिन प्रकार के फाइबर की मिक्सिंग की गई जिसके द्वारा खादी से जो बने जो वस्तर थे वो और भी भैतर होते चले गए विबिन प्रकार के शेट कार्ट बनाए गए शेट कार्थिया है कि विबिन प्रकार के रंगों में खादी को इंटर्डूस किया गया लोगों के आगे इसके अतरिक्त भी फैब इंडिया और नेचर एले जैसे जो प्रतिष्टिट ब्रैंड है उनके साथ भी खादी का कोलाबोरेशन किया गया इन सब की वज़े से जो खादी को एक नई पहचान मिलती ही चली गई अब हम बात करते हैं चक्री फैशन की यदि आप ऐसा समझते हैं कि खादी का जो पुरुरधार हुआ है वो अभी हुआ है तो ये पूरताव सत्य नहीं है एक्चुली ये जो खादी में जो चेंज़ेज आए हैं और वो आज जस मुकाम पे पहुँच चुका है वो एक फैशन चक्र का ही एक नतीजा है क्यूंकि फैशन हमेशा चक्रिय होता है कोई भी फैशन होता है वो कुछ सालों बात रिबीट होता है तो इसमें आश्चर की कोई बात नहीं है कि खादी ने फिर से एक अच्छी स्तिती हासिल कर ली है और अब यह सिर्फ एक political expression वाले कपड़ों के रूप में नहीं है बलकि एक fashion statement भी बन चुका है अब जो एक खादी है जो हमारे society में elite group है उनके लिए एक बहुत बड़ा brand बन चुका है और middle और lower class हैं वो लोग तो खादी को पहले से ही अपनाते ही थे और अब इसमें जो खादी है उसने भारती शैली के सांसनात काफी बारीकियों से सारी चीजों को अपने में adapt किया हुआ है देखे कोई भी जो fashion होता है वो पहले start होता है उसके बाद वो peak पहुंचता है उसके बाद वो धिये धिरे decline होने लगता है लेकिन कुछ fashion ऐसे होते हैं कि वो completely decline नहीं होते हैं वो हमारे society में एक level पे बने रहते हैं तो इस प्रकार का जो fashion होता है उसे हम classic fashion कहते हैं और जो खादी है इसी classic fashion का एक example है धीरे धीरे इस classic fashion ने फिर से rise आया और वो peak पहुंच चुका है तो इस प्रकार से खादी ने जो अपनी स्थिती है वो चक्री fashion के थू हासल करी है इस प्रकार हम समझ सकते हैं कि क्योंकि fashion cycle अपने आपको खुद repeat करती है इसी वज़े से खादी ने भी अपना जो पुराना मुकाम है वो फिर से हासल कर लिया है अब हम बात करते हैं कि खादी में contemporary twist क्या है यानि परंपरा और आधुनुक्ता के बीच कि उस प्रकार संतुलन बना हुआ है देखिए हम जानते हैं कि जो खादी है वो हमारे विरासत का प्रतीक है और ये हर गुजरते दिन के सांथ बड़ा और बहतर होते जा रहा है खादी हमारे लिये सतनता का प्रतीक भी है और अभी भी ये जैसे हमारा देश विक्सित देशों की श्रेणी में दीरे दीरे आता जा रहा है तो उसमें भी भारत का प्रतिनिद्ध करता है खादी की खास बात ये है कि जो इसमें जो वीविंग होती है वो ट्रडिशनल लूम्स पर की जाती है लेकिन उसके बाद में जो इसकी जो डिजाइनिंग होती है वो कंटेंप्रेली है मतलब जो designing इसमें करी जाती है वो नवीन है लेकिन बुनाई पुराने looms पर ही करी जाती है इसमें जनरली जो खादी का कपड़ा होता है वो काफे सुस्त और dull colors में आता था पहले से और जो fabric होता था बहुत ही थिक होता था लेकिन आज खादी चेंज हो चुका है आज खादी जिवान रंगों में आता है और जो खादी के जो fabrics होते हैं वो बहुत हलके और पतले होते हैं इससे जो अभी की पीडी है उसके लिए एक पसंदीदा कपड़ा बनता जा रहा है Classic जो खादी के कपड़े होते थे वो brown color के उसमें stripes आपको देखने के मिलती थी इस प्रकार से दिन प्रती दिन बहतर होता चले जा रहा है तो यहां पर आप देखिये कि कि इस प्रकार से खादी को अलग-अलग fibers के साथ mix करके इनसे fabric बनाया जा रहा है और यहां पर अलग प्रकार के इसमें time dye का यूज करके खादी में उनको और अच्छा बैराया जा रहा है इसके अलावा भी जितने भी surface modifications हैं और surface enrichment हैं वो खादी पर किये जा रहे हैं जिसकी खादी है खादी से बिने जो कपड़े होते हैं काफी comfortable होते हैं खादी गर्मियों के लिए अनुकूल कपड़ा है और जो उसका look है और जो उसका feel है वो भी बहुत ही sophisticated होता है यह जो fabric है यह सिफ नकेवल तवचा पे नरम होता है बलकि अगर आप humid atmosphere में भी यह बहुत अच् है तो इस प्रकार से उसकी weaving की जाती है कि fabric में spaces बने रहते हैं तो यह हवा को एक mark प्रदान करता है जिस वज़े से यह हमें comfort की feeling देता है जो खादी का fabric है उसमें बहुमिकी प्रतिबा है अगर हम इसकी shelf life की बात करें तो खादी का कपड़ा 4-5 साल तक भी अच्छा बना र जाते हैं वह environmental friendly होते हैं और हमारी त्वचा पे भी कोई नुकसान नहीं करते हैं इसके अलावा जो खादी है वह printed और plain दोन प्रकार के fabrics में आता है इसके अलावा जो खादी से बने जो garments हैं उन्हों उनमें भी जो कर्ट्स और सलिट्स हैं उनमें काफी जादा पश्टीमी क जाके खादी से बने वे कपड़ों को पहनना पसंद कर रहे हैं तो इन चीजों के विजए से जो खादी है वो खुद को एक भविश्य के लिए एक टिकाओ कपड़ों की रूप में स्थापित कर रहा है इसके अलावा क्या होता है कि जो खादी है वे एक self textured fabric होता है तो आप विबन प्रकार की कडाईया चिकन, कांथा, कशीदा, ब्लॉग प्रिंटिंग आधी ये सब खादी पे किया जा सकता है तो इस प्रकार से जो खादी है वो formal wear भी बन जाता है और festive wear भी बन सकता है तो क्योंकि जो खादी की जो range है वो हर प्रकार के seasons के लिए और हर प्रकार के जो occasions है उनके लिए बनता रहता है खादी तो इस प्रकार आप समझ सकते हैं कि खादी सिर्फ एक formal wear के रूप में ही नहीं बलकि festive wear और विबन प्रकार के occasions में भी पहने जाने वाला कपड़ा बन सकता है एक खास बात और है कि खादी सिर्फ कपड़ों में ही नहीं जो हमारी furn furnishing items है उसमें भी खादी से बनी जो चीजें हैं वो काफी आजकल देखने में मिल रही है तो इसलिए जो खादी है वो नए आयाम प्राप्त कर रहा है अगला है खादी और आर्थिक पिकास देखिए जो खादी है ये लोगों को रोजगार देता है और क्योंकि रोजगार द बहुत आसान होता है इसके लिए बहुत कम पूंजी लगती है और कोई ऐसे खास उपकरण के आवशत्ता भी नहीं होती है तो जो ग्रामीर भारत के जो लोग है उनको ये रोजगार दे रहा है और इस प्रकार से अर्थ व्यवस्ता को बढ़ावा भी दे रहा है इसके अला है कि जो उत्पादकता है उसमें व्रिद्धी हो रही है ग्रामीर जो शेत्र है वहां पर भी ओध्योगी करण काफी बढ़ चुका है क्योंकि जो हमारे ग्रामीर लोग है उनको जब उनके घर पर ही उजगार मिल रहा है तो उसे पलायन में भी कमी देखी जारी है इसके अल जाता है आपको और इस जो ट्रेड मार्क को नौ देशों में सुरक्षित कर लिया गया है और इसके अलावा केवी आईसी ने जो खादी से बने कपड़े के अतरिक्त और जो खादी तवारा अन्य चीज़ें होती हैं जैसे खादी साबुन, खादी सौंदर प्रसादन, अग तो इस प्रकार से जो खादी का ट्रेड मार्क है यह उप्भोकताओं एवं जो खादी का उत्पादन कर रहे हैं दोनों के लिए कारगर साबित होगा, अहुं बात करते हैं डिजाइनर की भूमिका, खादी को लोगप्रे बनाने में डिजाइनरों का बहुत बड़ा रोल है क्योंकि जो खादी को डिजाइनरों ने जिस ग्लैम्रेस रहं से प्रस्तुत किया है और जो वॉलिबुड में भी काफी जो सेलिब्रीज हैं उन्होंने इसे अपनाया है तो यह एक प्रकार का पी आंदोलन ही बन गया है क्योंकि भारतिये फैशन डिजाइन परिशन ने खादी के कपनों को पुरजिवित करने और इसकी मांग बढ़ाने हेतु बड़ी ही भूमी का निभाई है फैशन डिजाइन ने खादी के कपड़े में फुलकारी, चिकनकारी, कलमकारी विविन प्रकार की जो डिजाइनिंग है उसको इसमें इंकॉर्परेट किया है खादी का एक आश्यजनक भविश्य है और जो उसका वरतमान है वो बहुत ही गौरवशाली है अब हम बात करेंगे डिजाइनर्स और ड्रैंड्स की भूमी का क्या है खादी को लोगप्रे बनाने में अनिता डोगरे, भानु अथाया, रितू बैरी, स्वाती, अंजियू मोदी, सब्वेसाची मुगर्जी, रोहित बल ऐसे कई डिजाइनर्स है जो अपने डिजाइन्स में खादी को इंकॉर्परेट कर रहे है तो इन सब की वज़े से जो खादी है वो सेलेबिटीस की बीच पॉपलर होने की वज़े से क्योंकि जो फैशन है फायर ग्रुप से लोर ग्रुप की ओर आता है जब इसे एक बड़ा और अलीट अपनाता है तो धीय दिरे फैशन नीचे की ओर आता है तो आम जनता भी इससे अबगत हो रही है और वो भी खादी को अपनाने में इंपॉर कर रहे हैं अब आता है उत्पाद विवधिकरन यानि प्रोड़क्ट डाइवर्सिफिकेशन खादी स्रिफ कपड़ों में नहीं बल्कि खादी अब आपको बैक, कुशन, शूज, फेस मास्क और कई ऐसे मनमुहक उत्पादों में भी मिलता है और जितने भी प्रोड़क्ट अब आते है सस्टेनिबिलिटी वेब, आजकल क्या है कि लोग परियावरेंट के पती बहुत जागरूब हो गए हैं, यानि लोग परियावरेंट के बहुत जावेदन शील हो गए हैं, तो लोग खुदी चाते हैं कि वो सिंथेटिक की बजाए प्राकरतिक चीजों को अपन हैं, तो इसलिए आप कह सकते हैं कि जो खादी के पुरूर्थान में जो सस्टेनिबिलिटी है, उसने बहुत जादा महत्यपूर्ण भूमी का निभाई है, क्योंकि जो खादी है वो सस्टेनेबल होता है, इस वज़े से खादी को दुनिया भर में सरहाना मिली है, सरकार का भी खादी को मड़ावा देने में बहुत इंपॉर्टेन्ट रोल है, खादी और जो ग्रामुद्यो आयोग भारत सरकार की एक संस्था है, जो खादी को बढ़ावा देती है, जिसका उतपादन और बिक्री लगूद द्योग शेतर के अंतर का दाता है, हर साल अक्टूबर स जनवरी के बीच सभी जो खादी के उतपाद हैं, उन पे एक सेल लगाई जाती है, जिससे कि जो खादी की सेल है, वो जादा इंक्रीज होती है, इसके अलावा भी खादी को बढ़ावा देने के लिए देश विदेशों में खादी बेस जो प्रोड़क्ट हैं, उनसे सम्मं मंत्री नरेंद मोदी जी द्वारा भी खादी है, उसको काफी अच्छी पहचान मिली है, क्योंकि वो भी जो खादी के लिए जो आंदोलन है, उसका समर्थन करते हैं, उनके द्वारा जो सहियोग खादी उद्द्यों को प्रदान किया गया, वो सरहानी है, इसके अतरिक्त खादी सुधार विकास कारिकरम भी बनाया जा रहे हैं, और जो सरकार है वो बेसिकली युवाओं पे ध्यान दे रही है, क्योंकि जो एक बड़ा जो भोगदा वर्ख है वो युवा है, ताकि युवा लोग जासादा खादी को अपना है, और इसके लिए स्कूल, कॉलेज जो उद्योंगों से भी सरकार लगाता संपर्क में है, ताकि वहाँ पे लोग खादी के महत्व को पहचानेंगे और उसका प्रचार प्रसार होगा, अब हम बात करते हैं कि किस प्रकासे सोशल मीडिया खादी के पुनुत्थान में योगदान दे रहा है, जो सोशल मीडिया के थूख खादी के लोग प्रेता में काफी जादा वृध्धी हुई है, अन्त में मैं बस यही कहना चाहूंगी कि जो खादी है वो केवल परंपरा या फैशन के बारे में नहीं है, बलकि ये उससे कई जादा देखे, ये स्थाई फैशन को बढ़ावा देने और भारत की स अन्ता संगराम को याद करने के विशय में है, इसी के साथ मैं आज का व्याख्यान समाक्त करती हूं, आशा करती हूं कि आपको ये व्याख्यान उप्योगी लगा होगा, धन्यवाद